हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे गुणनखंड करना। तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन है फोर वाई स्क्वायर माइनस बारह वाई प्लस नाइन के गुणनखंड कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हमें गुणनखंड करने के लिए पहले हमें देखा जाता है कि सार्वगुणनखंड है कि नहीं है इसमें कोई। सार्वगुणनखंड का मतलब होता है ये जो व्यंजक दिया हुआ है बहुपद, इसमें ऐसा कोई अंक हो या चर हो जो सब में कॉमन हो। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसमें कोई कॉमन नहीं है, तो यहाँ पे कोई सार्वगुणनखंड नहीं है। अब क्या करेंगे हम कि इन्हें लिख लेंगे। ठीक है, तो फोर वाई स्क्वायर माइनस बारह वाई प्लस नाइन ऐसे हमने लिख लिया। ठीक है, अब देखिए क्या हम इसको फोर वाई स्क्वायर को हम टू वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो इसे हम लिख लेंगे टू वाई का होल स्क्वायर। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे प्लस ये नाइन है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए माइनस साइन है, तो माइनस साइन को हम और लगा करके बारह को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, दो गुणे तीन गुणे चार लिख सकते हैं कि नहीं, ये दो गुणे तीन गुणे दो। ठीक है, अब देखिए यहाँ से दो भी मिल रहा है और यहाँ से तीन भी मिल रहा है और यहाँ पे एक वाई भी है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं। अब देखिए आपको एक चीज याद होना चाहिए, एक बेसिक फार्मूले होते हैं। बेसिक फार्मूले क्या होते हैं, A square plus B square minus two A B बराबर ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या बन रहा है, देखिए टू ए का स्क्वायर यानी कि ए की जगह पे हम टू ए टू वाई लिख लेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद plus B square, B square के जगह पे क्या बन रहा है, थ्री का स्क्वायर बन रहा है। ठीक, फिर उसके बाद माइनस ट्वाइस दो लग गया, फिर गुणे ए की जगह पे क्या हो गया, ए की जगह पे हम ले लेंगे यहाँ पे टू वाई। ठीक है, टू वाई यहाँ पे लिख लिया। फिर उसके बाद बी के जगह पे क्या है, तीन ले लेंगे। ठीक है, और आगे दो लगा ही है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं। इसके बाद अगले लाइन में होगा, अगली लाइन में हम लिखेंगे कि ए के जगह पे क्या लिख लेंगे, टू वाई, तो टू वाई लिख लेंगे, फिर माइनस बी के जगह पे थ्री लिख लेंगे, इसका होल स्क्वायर लिख देंगे। यही हमारा गुणनखंड हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स इस तरीके से बहुत ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर ये फार्मूले आपको याद ना हो तब क्या करेंगे, तो उसके लिए एक ट्रिक भी है हमारे पास। ट्रिक क्या है, जैसे कि फोर वाई स्क्वायर हमने लिखा, फिर उसके बाद minus twelve y plus nine लिखा। अब देखिए जो पहला पद है फोर वाई स्क्वायर, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, फोर को ले लेंगे, ठीक है। और जो लास्ट वाला अंक है, अचर पद जो है नौ, इसको हम गुणा कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, चार नवा छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब छत्तीस के ऐसे दो फैक्टर करने हैं जिनको जोड़ने पर बारह आ जाए, तो कैसे आ सकता है? तो देखिए अगर हम इसके फैक्टर करते हैं दो एक छः कर दें और एक ये भी छः कर दें, तो छः छः आके छत्तीस, छः छः बारह हो जाएगा, ठीक है। हो जाएगा कि नहीं? हो जाएगा बिल्कुल। अब चलिए अब अगली लाइन में क्या करेंगे, यहाँ पे फोर वाई स्क्वायर, फिर क्या करेंगे, अब ये छः छः को ऐसे लिखना है कि ये बारह वाई बने, तो यहाँ पे देखिए माइनस में है तो माइनस छः वाई और माइनस छः वाई प्लस नौ कर देंगे हम, ठीक है। अब देखिए अब हमें कॉमन लेना है तो दो दो का समूह बना लेंगे, दो दो पद का। अब यहाँ से देखिए यहाँ पे सिक्स है तो सिक्स में टू आता है, थ्री आता है, दो तिहाई छह, ठीक है। तो दो वाई कॉमन कर लेंगे हम यहाँ से। यही गुणनखंड में चेक करना होता है कि कौन से पद में कौन सा कॉमन है, कौन सा सार्व गुणनखंड है उसका, ठीक है। यही समूह बनाना होता है और ये चेक करना होता है, ठीक है। तो टू वाई कॉमन करेंगे तो टू वाई माइनस यहाँ पे थ्री हो जाएगा, और यहाँ से क्या कॉमन करेंगे, यहाँ देखिए छह है, यहाँ पे नौ है, तो तीन दूना छह, तीन तिरी के नौ, तीन कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पे टू वाई माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब क्या बचेगा, बचेगा टू वाई माइनस थ्री। अब देखिए टू वाई माइनस थ्री दो जगह पे है तो दो दो जगह पे है तो कॉमन ले लेंगे, तो कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बचेगा टू वाई माइनस थ्री। अब इसी को अब देखिए टू वाई माइनस थ्री और टू वाई माइनस थ्री है, दो बार है तो एक बार लिख के उसके पावर में लिख दीजिए ऐसे स्क्वायर में। जैसे ए गुण ए लिखते हैं तो उसको हम ए का स्क्वायर लिख देते हैं। जैसे यहाँ पे छत्तीस है तो छत्तीस को हम छह का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा अभीष्ट गुणनखंड। तो इस तरीके से हम ऐसे गुणनखंड को करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं, ठीक है। थोड़ा सा जो आपके डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। तो हमने क्वेश्चन लिया हुआ है Three m square plus nine m plus six के गुणनखंड कीजिए। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो जैसा कि मैंने बताया था कि सबसे पहले हम देखते हैं कि कोई सार्व गुणनखंड है क्या। तो पहले स्टेप में अब देखिए यहाँ पे थ्री एम स्क्वायर है प्लस नाइन एम है प्लस सिक्स है। तो देखिए यहाँ पे थ्री है, थ्री थ्री जा नाइन होता है, थ्री टू जा सिक्स होता है, तो थ्री कॉमन कर लेंगे। तीन तीनों पदों में है, ठीक है, तो तीन को कॉमन कर लेंगे तो एम स्क्वायर प्लस तीन तिरिक के नौ, थ्री एम प्लस टू, ये हो गया। अब इसके बाद क्या करना होता है, अब देखिए, अब जैसे मैंने ट्रिक बताया था पिछले क्वेश्चन में कि जो पहला पद है उसका देखिए गुणनखंड, इसका क्या था, गुणांक चार था और यहाँ पे नौ था। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक है और यहाँ पे दो है, तो एक दूना दो। तो इसको इस तरीके से समूह बनाना है। तो सबसे पहले तीन लिखेंगे और एम स्क्वायर लिख लेंगे और उसके बाद दो और एक का गुणा करेंगे तो दो होगा। अब दो को कैसे हम गुणनखंड करें कि उनको जोड़ें कि तीन आ जाए, तो दो एक कम दो, तो दो एक करेंगे तो तीन आ जाएगा। तो तीन एम को हम दो एम प्लस एम लिख देंगे, तो दो एम प्लस एम लिखेंगे प्लस दो कर देंगे, ठीक है। अब फिर क्या करेंगे, अब यहाँ पे तीन लिखेंगे। अब देखिए, अब दो दो का समूह बनाएंगे, m square plus two m. तो यहाँ पे देखिए एम इसमें भी है, एम इसमें भी है, ठीक है। तो एम यहाँ से कॉमन कर लेंगे तो बचेगा एम प्लस टू प्लस, अब देखिए यहाँ पे एम है, एम इसमें चरपद है, इसमें अचर पद है। तो यहाँ पे देखिए कोई भी चरपद हो या अचर पद हो उसमें एक जो होता है सब में कॉमन होता है, तो हम यहाँ से एक कॉमन करेंगे तो एम प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से थ्री और एम प्लस टू, अब देखिए यहाँ पे दो पद हो गए, प्लस के इधर एक पद और एक इधर, तो एम प्लस टू यहाँ से कॉमन, एम प्लस टू यहाँ से कॉमन, तो क्या बचेगा, एक कोष्टक में हो जाएगा एम प्लस वन हो जाएगा। तो यही हमारा अभीष्ट गुणनखंड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही आसान तरीके से हमने ये गुणनखंड बताया। अब चलिए एक गुणनखंड और भी सीख लेते हैं, ये कुछ अलग है, ठीक है। तो इसको सीखने के लिए हम एक फार्मूला भी बताएंगे आपको, ठीक है। अगर ये फार्मूला आपको याद रहता है तो तुरंत चुटकी में निकाल लेंगे आप। जैसे फार्मूला होता है a square minus b square बराबर ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी, बस यही दो गुणनखंड है, यही फार्मूला इस पे अप्लाई कर देना है, ठीक है। और इस तरीके की फार्मूलों के एक वीडियो मैंने अलग से बना रखी है, तो आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट में जाके गुणनखंड के आप देख सकते हैं इस वीडियो को, ठीक है। उसमें आपको डिटेल में मिल जाएगा कैसे गुणनखंड याद करते हैं, कैसे सीखते हैं उसे।
ठीक है, एक बार वीडियो देख लेंगे तो वो आपको याद करने की बार बार जरूरत नहीं होगी, अपने आप आप देखते ही क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखना है। अब देखिए ए प्लस बी, अब देखिए यहाँ पे ए के जगह पे क्या है, एल प्लस एम लिखा हुआ है, तो इसको हम लिखेंगे एल प्लस एम लिखेंगे और ए की जगह पे फिर प्लस का साइन लगाएंगे और बी के जगह पे क्या है, एल माइनस एम है, तो एल माइनस एम एक ब्रैकेट में कर लिया। अब दूसरे ब्रैकेट में क्या करना है, एल प्लस एम यानी कि ए माइनस बी करना है, तो यहाँ पे माइनस लगाएंगे और यहाँ पे हो जाएगा एल माइनस एम बी के जगह पे, और इसको ब्रैकेट लगा देंगे। अब इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे एल प्लस एल है तो टू एल हो जाएगा, तो टू एल लिख लेंगे और एम माइनस है और यहाँ पे प्लस है तो कट जाएंगे ये। फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे हो जाएगा एल प्लस एम, अब इसको ये ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस एल और माइनस का माइनस में गुणा होता है तो प्लस होता है, तो यहाँ पे एम हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एल एल कट जाएगा तो यहाँ से बचेगा टू एल और यहाँ से बचेगा इंटू टू एम, तो बराबर क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा फोर एल एम और यही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम बहुत ही आसान तरीके से कोई भी गुणनखंड को सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो चैनल को आप लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.